I am back with my another video. Students, आज मैं आपको हिंदी का लेसन पढ़ाने जा रही हूँ जिसका नाम है करो और जानो। स्टूडेंट्स, अब आपको यहाँ पर कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं ना, तो पहले वाले चित्र पर क्या लिखा है? फुगड़ी खेलो। ओके, अब वहाँ पर दो लड़कियाँ क्या खेल रही हैं स्टूडेंट्स? फुगड़ी खेल रही हैं। देखो आप लोग भी खेलते हो ना, कितने अच्छे तरीके से वो दोनों लड़कियाँ फुगड़ी खेल रही है। ओके, उसके बाद वाले चित्र पर क्या लिखा है? हंसो। देखो स्टूडेंट्स, आप लोग भी हंसते हो ना, तो हमें हंसते और इसी तरह मुस्कुराते रहना चाहिए। इसके बाद क्या लिखा है? पगड़ी बांधो। आप भी स्टूडेंट्स इसी तरह पगड़ी बांधते हो ना, देखो ये लड़का किस तरह कितनी अच्छी तरीके से पगड़ी बांधा हुआ है। उसके बाद वाले चित्र पर क्या लिखा है? नाचो। अब वहाँ पर आप देखो, आप देख रहे हो ना कि एक लड़की है और वो क्या कर रही है, वो नाच रही है। इसके बाद वाले चित्र पर स्टूडेंट्स क्या लिखा हुआ है? झाड़ू लगाओ। अब ये जो लड़का है स्टूडेंट्स, देखो ये कितने अच्छे तरीके से क्या कर रहा है, ये झाड़ू लगा रहा है। तो आप लोगों को भी इसी तरह सफाई का ख्याल रखना है। ओके, इसके बाद वाले चित्र पर क्या लिखा है? रस्सी कूदो। देखो आप लोग देखते हो ना कितनी लड़कियां और जो बच्चे होते हैं वो लोग क्या करते हैं, रस्सी खेलते हैं और खूब आनंद लेते हैं। ओके, इसके बाद वाले चित्र पर लिखा है गाओ। अभी हमने ऊपर के चित्र पर देखा था कि वो जो लड़की है वो क्या कर रही है, वो नाच रही थी। अब यहाँ पर जो लड़का है वो क्या कर रहा है स्टूडेंट्स, वो गाना गा रहा है, वो गाना गा रहा है। ओके, उसके बाद वाले चित्र पर क्या लिखा है? रोटी बेलो। देखो आप लोग अपने घर में देखते हो ना, आपकी मम्मी कितनी प्यारी प्यारी रोटी आपके लिए क्या करती हैं, बनाती हैं। तो यहाँ पर ये जो लड़का है स्टूडेंट्स, ये क्या कर रहा है, ये रोटी को बेल रहा है, ये रोटी बना रहा है। इसके बाद वाले चित्र पर क्या लिखा है? कपड़े धो। देखो आपकी मम्मी, आप देखते हो ना घर में आपकी मम्मी, आपकी बड़ी बहन क्या करती हैं स्टूडेंट्स, आप लोगों के कपड़े धोती हैं। तो यहाँ पर ये लड़की कितने अच्छे तरीके से क्या कर रही है, कपड़े धो रही है। ओके स्टूडेंट्स, अब अगले वाले चित्र पर क्या लिखा है? कुम्हार। हम कुम्हार किसे कहते हैं? जो देखो स्टूडेंट्स मिट्टी के बर्तन बनाते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें कुम्हार कहते हैं। अब यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ना इस चित्र पर, देखो ये जो आदमी है ये क्या कर रहा है स्टूडेंट्स, ये मिट्टी से ये बर्तन बना रहा है, तो इसे क्या कहते हैं, कुम्हार कहते हैं। ओके, इसके बाद वाले चित्र पर स्टूडेंट्स क्या लिखा हुआ है बताओ मुझे। यस, वेरी गुड, पंसारी लिखा हुआ है। ओके, अब ये जो आदमी है स्टूडेंट्स ये क्या कर रहा है? ये दाल, चावल और गेहूं वगैरह बेच रहा है, सेलिंग कर रहा है। ओके, इसके बाद वाले चित्र पर क्या लिखा है? फूल वाली। अब स्टूडेंट्स अब आपको दिखाई दे रहा है ना, इस चित्र पर एक महिला है और वो क्या सेलिंग कर रही है? वो फूल बेच रही है। देखो आपको दिख रहे हैं ना, हर प्रकार के फूल हमें दिखाई दे रहे हैं। तो ये क्या कर रही है? ये महिला फूल बेच रही है। ओके, इसके बाद वाले चित्र पर स्टूडेंट्स क्या लिखा हुआ है? फल वाला। ओके, अब ये जो आदमी है स्टूडेंट्स ये क्या बेच रहा है? ये फल को बेच रहा है। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ना कितने प्रकार के इस आदमी के पास फल हैं। तो आइए हम उसका नाम पढ़ते हैं। संतरा, केला, अंगूर, सीताफल, तरबूज, सेब, अनानास। तो ये सब फल ये आदमी बेच रहा है। ओके, मैं आशा करती हूँ कि आपको ये लेसन समझ में आया होगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Good bye.